नमस्कार, प्रणाम, हर हर महादेव। मैं आप लोग का दोस्त वैद्य मनोज सिंह मौर्य आप लोगों के बीच एक आज अद्भुत पौधा लेकर के आऊँगा, जिसे चमत्कार ही समझें। आज तक बहुत से लोग उसको कचरा समझते आए हैं, लेकिन मैं आज उसका नाम, पत्ता, डंठल, उस पौधे का पंचांग मैं दिखाऊँगा आप लोगों के बीच, और कुछ उसका खासियत है वो भी बताऊंगा। तो जो भी भाई बंधु हमारे इस चैनल पर नए हैं, आयुर्वेदिक जंगल परिचायिका में, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऑल नोटिफिकेशन को दबा दें, और अच्छा लगे तो अपने दोस्तों मित्रों के पास शेयर भी ज़रूर करें, ताकि दूसरे लोग भी इससे परिचित हो सकें। चलिए मैं आप लोगों को लेकर के चलता हूँ।
तो चलिए आज हम जानते और पहचानते हैं इस दूब के बारे में।
दूब को जानते और पहचानते हैं तो यह दूब वाली घास प्रायः हर एक जगह मिल जाती है और लगभग लगभग सभी लोग जानते और पहचानते हैं। तो इसका परिचय मैं बता दूं, दूब को हिंदी में दुर्वा, दूब घास, काली घास, राम घास तथा संस्कृत में अमरी, अमृता, अनंता, अनुबालिका, बहुवीर्य, भागर्वी, भूतहंत्री, दुर्वा, गौरी, हरिता, जया, महाऔषधि, मंगता इत्यादि कहते हैं। दूब पार्कों, घर के आंगनों में, बाग बगीचों, पर्वतों, जंगल व जलाशय के स्थानों में होती हैं। दूब की बेल जो पृथ्वी पर भी फैलती हैं, इसकी गांठ भी जड़ पकड़ लेती हैं। इसके पत्ते एक से डेढ़ सेंटीमीटर तक लंबे होते हैं। दूब भारतवर्ष में सभी जगह पाई जाती है। दूब की बेल होती है। दूब कई प्रकार की होती हैं, जैसे हरी या नीली दूब, सफ़ेद दूब तथा गाढ़र दूब इत्यादि नामों से जाना और पहचाना जाता है। इसका गुण और धर्म मैं बता दूं, यह दूब स्वाद में चरपरी, कसैली, कड़वी व मधुर होती हैं। स्वभाव से यह शीतल होती हैं। यह तृष्णा, अरुचि, दाह, मूर्छा, कफ, श्रम, अतिसार, ज्वर, वमन, विसर्प, दाद, त्वचा के विकार, ग्रह पीड़ा और भूत बाधा को दूर करती हैं। दूब प्यास को मिटाने वाली, मूत्रल, खून और पित्त की तेजी व जोश को कम करने वाली व सर्प विष के वमन को लाभदायक है। तो चलिए दोस्तों मित्रों, मैं इसका औषधीय परिचय में बता दूं। इससे पहले कि जो भी भाई बंधु मेरे इस चैनल आयुर्वेदिक जंगल परिचय का व आयुर्वेदिक जड़ी बूटी पर सबसे पहले वीडियो देख रहे हैं, कृपया एक लाइक अवश्य करें और सब्सक्राइब, शेयर और एक कमेंट अवश्य करें। तो चलिए दोस्तों मित्रों, मैं इसका औषधीय उपयोग बता दूं। इसकी औषधीय मात्रा छः मासे की है। दूब को पीसकर दूध में छानकर पिलाने से पेशाब की जलन मिटती है। दूब की साढ़े सात मासे की जड़ को महीन पीसकर दही के साथ मिलाकर चाटने से पुराना मूत्रकृच्छ मिटता है। दूब के रस को चावलों के धुआं के साथ पिलाने से पित्त की वमन मिटती है। दूब के चौगुने रस में सिद्ध किए हुए तेल को लगाने से दाद, खुजली और वर्ण मिटते हैं। दूब को हल्दी के साथ पीसकर लेप करने से भी खुजली और दाद मिट जाती हैं। इसका ताज़ा रस नाक में टपकाने से नकसीर फौरन बंद हो जाती है। इसके पंचांग को पीसकर लेप करने से जख्म से खून बहना तत्काल बंद हो जाता है। दूध को सोंठ और सौंफ के साथ औंट कर पिलाने से अमातिसार मिटता है। दूब को मिश्री के साथ पीसकर छानकर पिलाने से पेशाब के साथ खून का आना बंद हो जाता है। दूब के रस में अतीस के चूर्ण को मिलाकर दिन में दो तीन बार चाटने से बीमारी से आने वाला ज्वर बंद हो जाता है।
दूब के क्वाथ से कुल्ला करने पर मुंह के छाले मिट जाते हैं। उपदंश की दूसरी अवस्था में जब सारे शरीर में चट्टे पड़ जाते हैं, तब दूब की जड़ का क्वाथ पिलाने से लाभ होता है। दूब का शीत निर्यास बनाकर पिलाने से बवासीर से बहने वाला खून बंद हो जाता है। दूब के रस में सफ़ेद चंदन का बुरादा और मिश्री मिलाकर पिलाने से रक्त प्रदर मिटता है। हरी दूब के रस का लेप करने से आँखों का दुखना और गड़ना, <clears throat> कीड़ों का आना मिटता है। सफ़ेद दूब वीर्य को कम करती है और काम शक्ति को घटाती है, इसलिए साधु लोग सफ़ेद दूब का रस पीते हैं। और यहीं पर जो अगर हरा दूब मिल जाए और इसका रस या लुगदी बनाकर मिश्री के साथ लिया जाए तो काम शक्ति की वृद्धि होती है और वीर्य की वृद्धि होती है। और एक मैं सबसे ज्ञानवर्धक मैं बात बता दूं, जो लोग बुखार से ज़्यादा परेशान हैं तो शमशान घाट में पैदा हुई दूब की जड़ को सूत से लपेटकर हाथ में बांधने से सभी प्रकार के बुखार को आराम मिलता है। तो दोस्तों मित्रों, <clears throat> मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो कृपया इसे आगे भी शेयर करें और लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब, शेयर करना न भूलें। तो चलिए मैं फिर कल मिलता हूँ एक रोचक जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।